वेलकम टू योट चैनेल प्रेपारेशान फोर अल हैस्टैक 64 डियर लार्नार्स इट इस योट चैनेल तम्रा जड़ा कोल्लानी युनिभर्सिटी ते थार्ट सेमे पोट्छो तमा देर LCC2 कमपल्सरी इंगलीश रोय छे एबं आज कमपल्सरी इंगलीश एर कोबितार साजेशान अथा जे चाट्टी पोईट्री रोय छे तमा देर तार कमपलेट साजेशान तम्रा जदी पूरो भीडियो टी देखो पत्तेक्टी कोबिता थेके MCQ कोश्चेन गुली देखे नाओ ता होले आशन नो एक्जामे किन्तु तम्रा कुश्चेन कमण पे जाबे ता होले देखेने आजाक फास्ट पोएम प्रेयार बिफोर बार्थ प्रेयार बिफोर बार्थ कोबिताती लिखेचेन लुईस मैकनीश द्यूरेंग वाट प्रियोर अफ ताइम वाज प्रेयार बिफोर बार्थ कोबिताती लेखा होए छिलो वाल्ड वार्टू अर्थाद दितियो विशोजुद्धो चलाकालीन समय प्रेयार बिफोर बार्थ वाज रिटेन इन फ्री भार्थ अर्थाद मुक्तो चंदे एटी लेखा होए छिलो फ्री भार्थ कथार अर्थो मुक्तो चंदो दा पोएम प्रेयार विफोर बार्थ इस अबाउट अ प्रेयार अब अन अन्बर्ण चाइल्ड एई प्रेयार बिफोर बार्थ कभी ताते जे प्रात्थोना कोच्चे शे होलो एकटी ओ जातो शिशू अर्था जे एखोनो जन्मो ग्रहन करीनी तार प्रात्थोना I am not yet born, oh hear me, आमी एखोनो जन्माई नी आमार कथा सोनो Who is the speaker? The speaker is an unborn child जन्मो नानेवार शिशूटी Whom does the unborn child ask to hear him? एई आन्बर्ण चाइल्ड काके तार कथा सोनार कथा बोले छे? God, इश्षर के बोले छे आमार कथा सोनो How will the human race intoxicate the speaker? की भाबे एई मानुष जाती ताके मादो का सक्तो कोट्छे? की दिये? With deadly drugs नेशा ग्रोस्थो मारोन नेशा गोस्थो नेशा रोशुद्धिये ताके intoxicate अथार माताल कोडे दिच्छे The unborn child praise God for providing him एई अजातो शीशुटी इश्षरेर काचे की प्राथ्थो ना कोडे चे ताके की देवार जोन्नो Water, grass, tree अथा अंसर हबे option D All of the above एई तिन्टी जिनिशीशे प्राथ्थो ना कोडे चे The phrase hither and dither means here and there What do? Lethal automation Lethal automation refers to deadly killing machine अथात मानुष्माराद जन्त्रो The phrase rehearse me means teach me शिक्खा देवा आमा के शिक्खा दाओ आमा के शेखाओ The phrase console me refers to asking for help शाहज्यो प्राथ्थो ना चले अच्छे परवथ्ति कविता On His Blindness Karl लेखा who composed the poem On His Blindness John Milton लेखा एई कोबिता थे के किन्तु कोष्चेन आजबेई कोबित नाम पत्तेक्टा कोबित नाम कोबितार साथे जेने जेता हवे ता होले On His Blindness लिखे चेन Milton What type of poem is On His Blindness? एटी की? एटी एक्टी सोनेट कोबिता था चोद्दो लाइने लेखा कोबिता के सोनेट बला है The phrase My light is spent means loss of eyesight कोबि द्रिष्टी सोक्ती चोले गिये चे कोबि अंध होए गिये चेन शेटी इतीनी कोबिताते लिखे चेन My light is spent आमार आलो चोले गिये चे The word maker refers to maker बोलते कोबिताते बोजान होए चे God सिष्टी कटता होलो इश्वर Who are God's best servants? कारा इश्वरेर शब्ते के भालोशेवा Those Tara who obediently follow the will of God जारा इश्वरेर आदेश इश्वरेर इच्छा के बाद्धो भावे मेने चले तारा इहोतार Best servants What was the theme of the sonnet on his blindness? On his blindness कोबिताती विशय बोस्तु टाकी Laments over his blindness तार एई चोखे जोती चोले जावार जोन्नो दुख्ष पोकार्ष Next question The poem on his blindness dealt with Milton's mental state तार मानुशिक अबस्ताटाई एखाने तीनी तुले धोरे चेन तार द्रिश्टी शोक्ती हाड़ी जावर परे तार मानुशिक अबस्ताटी क्यामोन होय पोरे चेलो The speaker's talent has become useless एकोबीर पोर्थिभा useless अथात ब्याभोहार हीन होय परे चेतार पोर्थिभा तीनी आद द्याखाते बाच्चेनना किशेत जोन्नो Because of his blindness तार अंधोत्ते जोन्नो In the first stanza पोथम स्तव के दा पोएट कांसर्न अबाउट की संपर के तीनी उद्भिगनो His blindness तार अंधोत्तो निये चोलायाच्छी परवथि कोबीता ते She dwelt among untroden ways Who composed? She dwelt among untroden ways William Warsaw अतेल लेखा एक्टी कोबीता Lucy is praised by एई कोबीताई शी बोलते बोजान होएचे Lucy के जे छिलो एक्टी कल्पो मे Imaginary girl Lucy was praised by very few खुब कमी लोक आछे जारा Lucy पोशोंशा करे Lucy is compared to Lucy के तुलोना कर होएचे की से शाते Violet and star Violet full एबंग नख़त्रे शाते Lucy is as fair as star Lucy होलो नख़त्रेर मतोई शुन्दोर Who is Lucy? Probably an imaginary girl एक्टी कल्पो मे कल्पो निक एक्टी मे How did Lucy live? Lucy की भावे बशबाश करतो? Lucy lived Alan शे एकाई बशबाश करतो Who is compared to as violet flower काके तुलोना कर होएचे Violet flower शाते Lucy Oh the different to me What incident made difference to the poet? कोन घटोना टाके कोबिठ्थे के आलादा करे दिये चे ताके Lucy's death Lucy मित्तु एई Lucy के कोबिठ्थे के आलादा करे दिये चे The phrase Mossy Stone Signifies that शेवला मौई पाथोर बोलते की बशबाश न होएचे Lucy led ए Secluded life शे निज़ने एका बशबाश करे शेटी बशबाश न होएचे एक्टा पाथोरेर गाए तकोनी शेवला जोमे जाए जखन पाथोर टार गडाईना एकी जागाई थेखे जाए जखन शेखाने के उजाए ना The phrase Spring of Dove Dove एकाने एक्टी नोदी तर जणना Spring of Dove Signifies Lucy's Purity and Innocence तर पोभीत्रोता तर निश्पाप बोध एटी दाखानोत जोननों एई फ्रेश्टी कोभी व्याभार कोरेचेन The Spring of Dove एबार चोले आच्छी परोबत्ती कोभीता थे एबां आजगे लास्ट कोभीता Shall I compare thee to a summer's day Who composed Shall I compare thee to a summer's day William Shakespeare एल लेखा एकोभीता थी Shall I compare thee to a summer's day is a sonnet एटी ओ किन्त एक्टी सोनेट कोभीता Nature's Changing Course is ओखाने Fill in the Blanks कोत्ता आबे डाश पुरण कोत्ता आबे और डाश से लिखता आबे Untrimmed प्रकीतीर जे परिवत्तने नियों शेटी अ परिवत्तने नियों चोलते इथागबे आमड़ा आक्षमाई शबाई बुरो होए जाबो एटाई प्रकीतीन नियों The Darling Birds of May Are shaken by शुन्दोर फुलेर कुडी मे माशेर शेगुलीके जोडिये दिये जाच्छे के Rough wind रुख्खो बाताश The Eye of Heaven refers to Eye of Heaven बोलते बोज़ानों होएचे दा सान शुर्जोके शर्गे चोक बला होएचे The Sun's complexion complexion माने कालार शुर्जेर कालार इस सेट टुबी क्यामोन बला होएचे कोभी ताते गोल्डेन शोनाली रंग शुर्जे The Poets Friend is compared to a कोभीर बंधुके तुलोना कर होएचे कास्षा ते सामार्स डे गिश्षे दिने स्षा ते हेआर Eternal Summer refers to Eternal Summer अथा चिरोन तोन गिश्षो बोलते बोज़ानों होएचे Beauty and Youth सुन्दर जो एबं जोवन एदू टिके Eternal Summer बोला होएचे So long like this here this refers to the Poets भार्स एखाने दिस बोलते बोज़ानों होएचे कोभीर कोभीता टाके अथा तेई कोभीता Sonnet No.18 के बोज़ानों होएचे The gold complexion of the sun is dreamed by शुर्जे शोनाली आलो कीशे मिदु होए जाचे आंसार होलो Clouds मेघेद दाड़ा The Poets suggest कोभी देखिये चेन that Death has no control over poetry मिद्टूर कोनो नियंत्र नेई किशेरू पोर कोभीतारू पोर Rappwind रुख़बाताश डुशेक नारिये दिये जाचे कोन जी निष्टाके एकाने Feel in the Blancs कोत्ता हावे Darling Birds of May ओखाने हावे आंसार्टी Darling Shakespeare Sonnet No.18 A Shall I Compare to a Summer's Day एटी किन्तू William Shakespeare ए लेखा आठरो No.18 एटी तम्रा मोने रागबे Is Address to a Young Friend एई कोभीताटी लेखा होये चे तार जुबग बंधूर पती स्रद्धा जानिये The month Referred to in the Sonnet 18 is एई Sonnet 18 कोन माशे रूल लेखाचे May In Sonnet 18 Shakespeare glorifies the beauty of Kars अंदज्य बैखा करे चे His friend तार बंधूर The poet's friend कोभीर बंधू is more lovely अनेक बेशी शुन्दोर and more अंसरहवे temperate मोनोरम The phrase Summer's list suggests ग्रिश्षेर मियाद एटी क्यामून Short Term of Summer ग्रिश्षेर मियाद टाहलो Short सल्पस थाई खनोस थाई एटी Duration टाहलो Short Shakespeare Sonnet 18 Stars उई Question एई कोभीता टी किन्तु एक्टी पोस्नो दियेश्ट शुरू होएचे प्रोस्नो टाही कोभीता नाम Shall I compare to a Summers आमी की तमाके ग्रिश्षेर दिनेश्षाते तुलो ना कर्बो एई Question दियेई शुरू होएचे कोभीताटी आजगे 6 Question Death shall not be able to take the poet's friend into his शायाई निये जेते मित्तु ओ पाठ्छेना तार बंदु के तार शायाई निये जेते धराबाईक Suggestion पेते जाड़ा चैनेले नोतून चैनेल टीके सब्सक्राइब करे नोटिविकेशन अन करे राखो That's all today देखावचे पड़ेर वीडियो थे